सो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं holding contact के बारे में कि holding contact क्या होता है और ये कैसे फंक्शन करता है। सो holding contact समझने से पहले ये दो पुश बटन समझ लीजिए, जिसमें ये जो रेड जो है वो पुश बटन मोटर स्टॉप के लिए है और ये जो ग्रीन पुश बटन जो है वो मोटर स्टार्ट के लिए है। सो फ्रेंड्स ये ओनली पुश बटन नहीं है, उसके पीछे की साइड जैसे आप देख रहे हो दो कॉन्टैक्ट लगाए रहते हैं। सो, अगर हम सबसे पहले बात करें ग्रीन पुश बटन की, यानी कि जिससे मोटर स्टार्ट होता है वो पुश बटन की, तो उसके पीछे नॉर्मली ओपन कॉन्टैक्ट लगाया रहता है। उसका मतलब गाइस क्या होता है कि पुश बटन को एज इट इज कंडीशन में रखोगे, कुछ प्रेस नहीं करोगे, तब उसके अंदर का कॉन्टैक्ट जो होगा वो ओपन रहेगा। और अब जैसे ही आप उस पुश बटन को प्रेस करोगे तो उसका जो ये ओपन कॉन्टैक्ट है वो क्लोज हो जाएगा और वहाँ से कंट्रोल सप्लाई आगे जाएगा। सेम वे जैसे ही आप फिंगर वहाँ से रिमूव कर लोगे, वापस पुश बटन जो है वो बाहर की साइड रिलीज हो जाएगा। सो कुछ इस तरह start push button. Same way ये स्टॉप पुश बटन में क्या होता है कि उसके पीछे एनसी कॉन्टैक्ट लगाया रहता है, यानी कि नॉर्मली क्लोज। सो जब भी एज इट इज कंडीशन में है, नॉर्मल कंडीशन में है, उस टाइम पे उसके अंदर का कॉन्टैक्ट क्लोज रहता है। अब जैसे ही आप ये रेड पुश बटन को प्रेस करोगे तो क्या होगा कि उसका जो कॉन्टैक्ट है वो ओपन हो जाएगा, पीछे का ये वाला जो कॉन्टैक्ट है वो ओपन हो जाएगा। और जैसे ही आप उसको वापस रिलीज करोगे, फिंगर आप हटा लोगे, तो वो कॉन्टैक्ट वापस एनसी हो जाएगा। सो कुछ इस तरह से ये स्टार्ट पुश बटन और stop push button main starter के पार्ट है। अब चलो आगे बात करते हैं। सो सपोज ये जो है वो एक मेन एमसीबी है, फिर ये जो हमारा contactor है एंड ये जो है वो मोटर है जिसे हमें चलाना है। सो मेन पावर वायरिंग कुछ इस तरह से रहता है, जिसमें जिसमें ये red, yellow and blue R Y B तीनों कंडक्टर जो है वो पहले एमसीबी में इनपुट में जाएंगे, फिर उसका आउटपुट निकल के डायरेक्टली ये contactor के L one, L two and L three में कनेक्ट होते होंगे। फिर contactor का आउटपुट जो है T one, T two and T three, वहाँ से केबल निकल के डायरेक्टली जाते होंगे आपके मोटर में। फिर नेक्स्ट जो न्यूट्रल जो रहता है उसको हम डायरेक्ट कोयल का जो ए टू टर्मिनल है उसके साथ न्यूट्रल को कनेक्ट कर देते हैं। फिर नेक्स्ट जो फेज जो है कंट्रोल फेज, वो एक कोई भी एमसीबी के एक टर्मिनल में से हम लेंगे और फिर एक कंट्रोल एमसीबी बिठाएंगे। ये जो है एमसीबी वो कंट्रोल एमसीबी है और उसका आउटगोइंग डायरेक्टली आता होगा डायरेक्टली ये push button, start push button के इनपुट में, यानी कि ये टर्मिनल में। और उसका जो आउटगोइंग निकलता है टर्मिनल का दूसरा एंड है, वहाँ से डायरेक्टली दे देंगे हम उसको कोयल के ए वन में। अब इस टाइम पे क्या होगा कि जैसे ही हम स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करेंगे तो क्या होगा कि contactor पिकअप होगा, क्योंकि उसके contactor की कोयल को जो फेज जो है वो मिल गया और न्यूट्रल तो डायरेक्ट मिल ही रहा था, तो contactor पिकअप हो जाएगा। और जैसे ही contactor पिकअप होगा तो मोटर जो है वो रोटेट होना स्टार्ट कर देगा। अब जैसे ही आप फिंगर रिमूव कर लोगे, पुश बटन से फिंगर को रिमूव कर लोगे, तो क्या होगा कि फेज जो है वो डायरेक्ट कट आउट हो जाएगा, क्योंकि उसका नॉर्मली एनो कॉन्टैक्ट है वो वापस ओपन हो जाएगा और उसकी वजह से contactor ड्रॉप हो जाएगा और मोटर जो है वो रोटेट होना स्टॉप हो जाएगा।
तो अब ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने के लिए हम होल्डिंग कॉन्टैक्ट लेते हैं, जिसमें ये जो आप देख रहे हो कि contactor के साथ एक और स्पेयर कॉन्टैक्ट है, एनओ कॉन्टैक्ट। वो एनओ कॉन्टैक्ट को कनेक्ट करेंगे हम डायरेक्टली कुछ इस तरह स्टार्ट पुश बटन के एक टर्मिनल के साथ, और कॉन्टैक्ट का जो दूसरा टर्मिनल है उसको हम कनेक्ट कर देंगे contactor के ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट जो है उसके ऑपोजिट साइड, यानी कि जो एनओ कॉन्टैक्ट जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट था उसको हमने यूज़ कर लिया पैरेलल के पैरेलल स्टार्ट पुश बटन के साथ। सो इनडायरेक्टली हमने यहाँ पे क्या किया कि एक पैरेलल पाथ कनेक्ट कर दिया है स्टार्ट पुश बटन के साथ। तो स्टार्ट पुश बटन जो था उसके पैरेलल में हमने एक एक्स्ट्रा पाथ दे दिया है। सो अब जैसे ही हम पुश बटन को प्रेस करते हैं तो क्या होगा कि contactor जो है वो पिकअप होगा। contactor पिकअप होगा तो क्या होगा कि मोटर जो है वो रोटेट होना स्टार्ट कर देगा, और साथ ही में ये जो कॉन्टैक्ट ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट जो है वो contactor का वो भी चेंज हो जाएगा और एनसी बन जाएगा, क्योंकि वो पहले नॉर्मली ओपन था, अब वो जो वो क्लोज हो गया। दैट मीन्स कि अब आप जो है आपकी फिंगर रिमूव कर लोगे तो भी क्या होगा कि वो कॉन्टैक्ट से पावर जो है होता हुआ हुआ ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट से पावर जो है वो होता हुआ आपकी जो contactor की कॉइल है उसको मिलता रहेगा। सो अब क्या होगा कि ये जो है वो स्टॉप पुश बटन जो नॉर्मली एनसी रहता है, अब जैसे ही हम उसको प्रेस करेंगे, जब मोटर को हमें स्टॉप करना है तब हम जैसे ही उसको प्रेस करेंगे तो क्या होगा कि वो एनसी कॉन्टैक्ट एनओ बन जाएगा। contactor की कॉइल को मिलता हुआ फेज जो है वो कट आउट हो जाएगा और contactor ड्रॉप हो जाएगा, और contactor जैसे ही ड्रॉप होगा तो मोटर जो है वो रोटेट होना स्टॉप कर देगा। सो कुछ इस तरह से holding contact जो है वो वर्क करता है। अगर गाइस आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए जिसको ये वीडियो हेल्पफुल हो सके।